Hello everyone, this is jaikol है वंस अगेन। आज हम लोग बात करने वाले हैं oruxmaps में navigation कैसे करते हैं। आपका प्लान रेडी है, आप के एम जेड अपने oruxmaps में डाउनलोड कर चुके होंगे। के एम जेड को रेडी करने के बाद आप अपने ऑपरेशन फील्ड में चले गए होंगे और जहां जाने के बाद रियल स्टफ शुरू होता है। चलेंगे कैसे, उसमें navigation के दौरान मार्च कैसे किया जाता है, आप अपने oruxmaps में कौन-कौन से ऐसे सेटिंग्स हैं जिसको आप रखेंगे ताकि आपके navigation में कोई हर्डल ना आए और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव भी हो। चलने के दौरान क्या-क्या ऑपरेशन होनी चाहिए, क्या-क्या करना है, चलिए देखते हैं।
मैं यहाँ पर तीन अलग अलग मेथड्स को बताऊंगा जिसके द्वारा आप नेविगेट कर सकते हैं, आप मूवमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर पहला जो है वो थोड़ा एडवांस लेवल का है और जो सिविल एरिया में ज़्यादातर यूज़ होता है। जनरली एरोनॉटिकल स्पोर्ट्स वगैरह है और आप समझ लीजिए कि आप ग्लाइडर वगैरह यूज़ करते हैं तो इस मेथड को ज़्यादातर यूज़ कर सकते हैं। तो पहला है ये ट्रिप कंप्यूटर, और ट्रिप कंप्यूटर के मेथड से मूव करना ज़्यादा डेटा को आपके सामने रख पाने के कारण यह थोड़ा सा आसान होता है, यह बढ़िया होता है। लेकिन चूँकि हमारा वर्क एरिया थोड़ा अलग है इसलिए इसको हम लोग यूज़ नहीं करते और मैं इसे प्रेफर नहीं करूँगा, क्योंकि इसमें बैकग्राउंड साउंड्स वगैरह हैं, जैसे कि अलर्ट है या फिर कहिए कि बीप साउंड होता है। इस प्रकार से अनवांटेड जो साउंड प्रोड्यूस होंगे वो आपको आपके कार्य में बाधा डाल सकते हैं, जो कि हमारा वर्क कल्चर अलग है। हम लोग चूँकि फोर्स में हैं तो यहाँ पर डिस्टर्बेंस हो सकता है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं ट्रिप कंप्यूटर के बारे में। ट्रिप कंप्यूटर यहाँ थ्री डॉट से मिल जाएगा आपको। इसमें टूल्स में जाइए, यहाँ पर ट्रिप कंप्यूटर है, आप इसे ऑन कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टॉप मोस्ट जो एरिया है ये अपर बटन बार इसको कह सकते हैं। इसमें जो पहला सेक्शन है ये टी सी वन यानी कि ट्रिप कंप्यूटर वन, और ये है T C two trip computer two. इसी प्रकार से T C three, T C four, T C five, T C six, इस प्रकार से यहाँ छः अलग-अलग ऑप्शंस हैं, टैब है और इसका अलग-अलग फंक्शन मैं बता दूं। इसके अलावे यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप राइट साइड कॉर्नर में यहाँ तीन अलग-अलग बटन्स दिए गए हैं। पहला ये रिकॉर्डिंग के लिए है, ट्रैक रिकॉर्ड करने के लिए। दूसरा है ट्रैक के सेगमेंटेशन के लिए, आप इसमें अलग-अलग सेगमेंट ऐड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जब ट्रैक रिकॉर्ड कर रहे होते हैं तब आपको यदि कोई वे पॉइंट ऐड करना होता है तो यहाँ पर थर्ड बटन है जो कि वे पॉइंट एडिशन के लिए दिया गया है। आप वे पॉइंट के द्वारा आप यहाँ पे वे पॉइंट बना सकते हैं। तो ये तीन बटन यहाँ पर सभी ट्रिप कंप्यूटर्स में कॉमन है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉमन है, लेकिन ट्रिप कंप्यूटर टू में दो एडिशनल बटन दिए गए हैं। ये क्या चीज़ है मैं बताता हूँ थोड़ी देर में। इसके अलावा ट्रिप कंप्यूटर फोर में यहाँ देख सकते हैं एक चौथा बटन भी है जो कि मैग्नेटिक सेंसर और GPS के द्वारा आपको नॉर्थिंग यानी कि जो नॉर्थ है इसके बारे में पता चले, इसके लिए यहाँ पर दी गई है। तो इसका एप्लीकेशन क्या है, इसको कैसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि ट्रिप कंप्यूटर को ऑन करने से पहले हम लोग एक बेसिक चीज़ है कि आपको एक रूट होना चाहिए। तो हम लोग रूट को क्रिएट कर लेंगे। रूट टूल्स में जाकर के क्रिएट रूट और इस प्रकार से point one last point that is point five and okay, ये हमारा एक रूट बन गया है। इस रूट को हम लोग फॉलो करेंगे। तो फॉलो करने के लिए रूट ऑप्शन में जाइए, navigation ऑप्शन में जा कर के फॉलो रूट कर लेना है। जैसे ही फॉलो रूट करते हैं यहाँ पर 1.75 किलोमीटर्स दिख रहा है अपने करंट लोकेशन से और नेक्स्ट जो वे पॉइंट है वो उसको टारगेट करना स्टार्ट कर देता है। तो ट्रिप कंप्यूटर में चलते हैं, टूल्स में जाना है, ट्रिप कंप्यूटर को ऑन करना है। आप ट्रिप कंप्यूटर फाइव में देख सकते हैं कि जिस प्रकार हम लोगों ने अभी ट्रैक बनाया इसमें से पांच वे पॉइंट्स हैं जिसमें कि यहाँ पर आपको ये दिख रहा है कि ये हमारा डेटा मिल रहा है। अदरवाइज़ आप पहला वाला भी प्राप्त कर सकते हैं यदि आप इससे नज़दीक रहें तो। हम लोग ग्राफ में देखते हैं, यहाँ देख सकते हैं ये हमारा करंट लोकेशन है और पहला वे पॉइंट से हम लोग काफ़ी दूर हैं, दूसरे वे पॉइंट से हम लोग काफ़ी नज़दीक हैं जो कि 512 यहाँ पर दिख रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग जो सबसे नज़दीकी वे पॉइंट है वहाँ से यह गणना करना प्रारंभ करता है जो कि यह ऑटोमेटेड है। ट्रिप कंप्यूटर में आप यहाँ देख सकते हैं कि अलग अलग वे पॉइंट को हम लोग अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा मन है कि 512 में न जाकर सबसे पहले मैं 513 में जाऊँ, तो इस प्रकार से आप अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। अपने वे पॉइंट्स को अकॉर्डिंगली अरेंज करने के बाद रिकॉर्डिंग प्रारंभ करते हैं। सबसे ऊपर में यहाँ आप देख सकते हैं इस रिकॉर्डिंग बटन को हम लोग दबाते हैं तो क्या होता है, यह ट्रैक रिकॉर्ड करना प्रारंभ करता है और जितने भी सेंसर्स डेटा है यहाँ पर यह लगभग दो तीन चीज़ें अपना ऑन हो जाता है। यह कभी-कभी कम्बरसम हो जाता है जब आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके मोबाइल पर कोई मैप नहीं रहता तो आपको लगता है कि भाई मैं कहाँ जा रहा हूँ, दिशा निर्देश सही ढंग से नहीं हो पाता है। तब क्या होता है कि आप चाहते हैं कि दोनों चीज़ें हों, मैप भी हो और ये ट्रिप कंप्यूटर भी हो। तो ऐसा करने के लिए आपके पास एक साधन है और वह साधन क्या है कि आप लेटरल डैशबोर्ड को ऑन करें। तो चलिए देखते हैं लेटरल डैशबोर्ड को कैसे ऑन किया जाता है। यहाँ थ्री डॉट में क्लिक करना है। थ्री डॉट में क्लिक करने के बाद आप ग्लोबल सेटिंग्स में जाएंगे। ग्लोबल सेटिंग्स के बाद आप मिसलेनियस यूज़र इंटरफेस यहाँ दिख रहा होगा, यूज़र इंटरफेस के अंतर्गत है ये, और यहाँ मिसलेनियस यूज़र इंटरफेस, इस पर जाइए। यहाँ सबसे नीचे में आप देख सकते हैं कि लेटरल डैशबोर्ड है, इसको आप एनेबल कर लीजिए। इसको एनेबल करने के बाद आप जैसे ही इसे एनेबल करेंगे हॉरिजॉन्टल करने पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रिप कंप्यूटर इस प्रकार से आ जाता है कि इससे आपको यह मैप भी दिखेगा और आपको जितना डेटा चाहिए यह डेटा भी आप यहाँ देख सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर अलग अलग बटन्स का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो ट्रिप कंप्यूटर टू है इसका क्या यूज़ है नंबर वन बटन का, यहाँ आप देख सकते हैं कि ट्रैक या रूट, तो ट्रैक या रूट के संबंध में ऑल्टीट्यूड वर्सेस स्पीड आप यहाँ चूज़ कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि हमारा जो ट्रैक रिकॉर्ड हो रहा है उसका ऑल्टीट्यूड और स्पीड दोनों मेज़र होते हुए यहाँ पर दिखाए। तो इस प्रकार से अलग अलग पैरामीटर्स यहाँ चूज़ करने के लिए है। तो पहला है ऑल्टीट्यूड वर्सेस स्पीड मैंने रखा है, इसको एक्सेप्ट करेंगे। और दूसरा जो बटन है ये निचला ग्राफ का है, आप यहाँ देख सकते हैं, इसको देखिए ये मैंने रखा है ऑल्टीट्यूड वर्सेस स्लोप का, इसको एक्सेप्ट कीजिए। तो इस प्रकार से यहाँ देख सकते हैं कि हमारा स्पीड थोड़ा सा बढ़ा, फिर अभी स्थिर है और ये स्लोप हमारा बढ़ा हुआ है और इस प्रकार से ये डेटा जा रहा है। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा मेरा फेस अभी साउथ डायरेक्शन में है और यह जो त्रिभुज है यह साउथ को दर्शा रहा है। मैं साउथ ईस्ट की ओर जा रहा हूँ। देखिए अभी ये साउथ ईस्ट की ओर फेस कर गया, यहाँ भी साउथ ईस्ट है और यह यह येलो कलर का जो है व्यू एंगल यह आपको साउथ ईस्ट की डायरेक्शन में इंगित कर रहा है। आप ईस्ट की ओर जब करते हैं अपना फेस तो देखिए यहाँ पर ये ईस्ट की ओर है और इसी प्रकार यहाँ Compass में भी ईस्ट की ओर यहाँ पर दर्शा रहा है। तो आपको यह सोचना है कि क्या मैं इसको यूज़ करूँ या इसे यूज़ करूँ। आप दोनों भी यूज़ कर सकते हैं और सिंगल इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो पहला मेथड यही था कि ट्रिप कंप्यूटर यूज़ कर सकते हैं और नेक्स्ट ट्रिप कंप्यूटर में आगे है Compass का यूज़। रिकॉर्डिंग स्टार्ट है, navigation, navigate to, navigate to और नेविगेट टू करने के बाद इसे आप एक्सेप्ट करेंगे, तब यहाँ पर आपको एक काला त्रिभुज इंगित होगा। यहाँ पर केंद्र में एक एरो का निशान आपको दिख रहा होगा। यह एरो का जो फेस है इस ट्रायंगल से मिलना चाहिए, तो आप सही डायरेक्शन में हैं। यहाँ आप गौर करेंगे कि ये जो व्यू एंगल है, मैं साउथ डायरेक्शन में हूँ अभी फ़िलहाल, तो ये हमको सही डायरेक्शन में नहीं ले जाएगा क्योंकि हमारा ये साउथ डायरेक्शन में वे पॉइंट नहीं है, ये थोड़ा सा साउथ वेस्ट की ओर है। तो मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा राइट की ओर टिल्ट करूँगा। देखिए ये अभी ये हमारे फेस के सामने आ गया। ये चीज़ को बताने के लिए मैं यहाँ पर देख लीजिए कि पहले ये साउथ में था, तो आपका डायरेक्शन, इसका एरो का डायरेक्शन इसके सीध में नहीं होने के कारण आप आप भटक जाएंगे, कहीं और जाएंगे। तो इसको सीध में रखने के लिए आपको थोड़ा सा ये करना पड़ेगा। That is आपको इसका अलाइनमेंट इस ट्राइंगल के साथ हमेशा बनाए रखना है। तो ये मेथड है ट्रिप कंप्यूटर का। हम लोग इस प्रकार से चलते हैं। यहाँ पे आपको बेनिफिट है कि आपको आपका मैप भी दिखता है, आपके रूट के सारे कंपोनेंट्स दिखते हैं और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक Compass भी मिलता है जो कि काफ़ी यूज़फुल है और यह यूज़फुलनेस आपको आपके प्लान में मदद पहुँचाता है। दूसरा जनरल मेथड है वो है व्यू एंगल के साथ में चलना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑन लोकेशन से जो नेक्स्ट हमारा जो टारगेटेड वे पॉइंट है वो किस डायरेक्शन में है, तो अपने आप को हम लोग उस उस डायरेक्शन में ओरिएंट करते हैं। मैप को देखते हुए अपने आप को उस हिसाब से हम लोग लेफ़्ट या राइट इस प्रकार से हम लोग अपने आप को ओरिएंट करते हैं। और जहाँ हमारा वे पॉइंट का एक सीध होना प्रारंभ होता है, यानी कि ये डायरेक्शन, हमें इस डायरेक्शन में नाक की सीध में चलना है। That means कि आपको ना तो यहाँ ट्रिप कंप्यूटर मिलेगा, ना ही कोई Compass मिलेगा, सीधे आपको व्यू एंगल के मदद से आपको चलना है। ये मेथड सबसे सही है। और इसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि हम लोग इसको जो वे पॉइंट navigation हम लोगों ने किया है इसे ऑफ रखना है। इससे फ़ायदा क्या है कि आपको कोई भी अनवांटेड साउंड स्टार्ट नहीं होगा, इन बिटवीन आपको कोई अलार्म नहीं बजेगा। व्यू एंगल वस्तुतः Compass ही है और यह एक गाइड के रूप में यहाँ पर यूज़ हो रहा है कि आपको आपके सामने क्या दिख रहा है। यह हमें Compass का ही एक छोटा रूप दिखाई देता है। तीसरा जो सबसे नया मेथड है वह GPS स्टेटस के माध्यम से। ये क्या चीज़ है, मैंने अपने पुराने वीडियो में भी बताया था। GPS status third party application है। इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है ये भी बता दिया था मैंने। सबसे पहले यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और टूल्स पे क्लिक करेंगे। टूल्स पे क्लिक करने पर यहाँ पर GPS स्टेटस है, इसे क्लिक करेंगे। बहुत सारे डेटा हैं इसमें, साउथ साउथ वेस्ट की डायरेक्शन Orientation है हमारा। इस प्रकार से हम लोग इस सॉफ्टवेयर को oruxmaps के साथ साथ यूज़ कर सकते हैं। कैसे, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर android में जो मिनिमाइज बटन है इसे क्लिक करना है। क्लिक कर दिए, अभी यह आपके स्क्रीन में यहाँ पर दिख रहा होगा। इसके बाद आपको oruxmaps भी स्टार्ट कर देनी है। यहाँ पर oruxmaps स्टार्ट हो गया। फिर इसे आप कहीं भी इसे ड्रैग कर आप ले जा सकते हैं। तो जहाँ भी ड्रैग कीजिए आपका यहाँ रह जाएगा। आप यदि अपने परिचालन में आपको कोई Compass नहीं दिख रहा है, आप नहीं चाहते हैं कि हम ट्रिप कंप्यूटर ऑन करें, लेकिन आपको Compass चाहिए, तो ऐसी स्थिति में आप इसे ड्रैग करके आप इसे कहीं भी रख सकते हैं। देखिए यहाँ मैं इसे सुपर इम्पोज कर दिया हूँ। इसको रखने से फ़ायदा क्या है कि जो लोग Compass के यूज़ टू हैं उनके लिए बढ़िया चीज़ है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं अभी पूरब की ओर फेस कर रहा हूँ। ये देखिए पूरब की ओर फेस कर रहा हूँ, तो मेरा जो टॉप वाला हिस्सा ये ईस्ट की ओर बताएगा। देखिए यहाँ पर ईस्ट लिखा हुआ है और यहाँ पर ये मैप के दाहिनी ओर यानी कि ये पूरब है। तो इस प्रकार से आपको Orientation और Compass का एक फील आता है, बड़ा अच्छा लगता है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक कि हम लोग navigation के दौरान क्या चीज़ यूज़ करें और कैसे चलें। चलने का तरीका हर लोगों का अलग अलग है। हमें बताएं कमेंट में कि क्या अच्छा है, क्या ख़राब है, किसमें क्या दिक्कतें आ रही हैं।
oruxmaps में navigation से संबंधित यह था हमारा वीडियो। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा, मैसेज ज़रूर कीजिएगा। और अब तक जो लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनसे दिली आग्रह है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।